हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, कल मनबा फाइनेंस के IPO में अप्लाई करने के लिए आखिरी दिन है, तो इस पर हमारा फाइनल डिसीजन क्या है, क्या इस IPO में अप्लाई करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। उसके अलावा कल KRN heat exchanger का IPO ओपन होने वाला है, इसकी एंकर लिस्ट भी आ गई है, एंकर लिस्ट कैसी आई है उसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। उसके अलावा एक और upcoming IPO की डेट्स की अनाउंसमेंट हो गई है और दो दोस्तों नए और upcoming IPOs को सेबी की तरफ से मंजूरी मिल गई है और इसमें से एक का IPO काफ़ी धमाकेदार हो सकता है क्योंकि वो रिन्यूएबल एनर्जीज पर काम करता है, तो उसके बारे में भी जानकारी लेंगे इस वीडियो के अंदर। उससे पहले दोस्तों आज तीन IPOs की लिस्टिंग थी, लिस्टिंग उम्मीद से थोड़ी सी कम देखने को मिली। हालांकि आर्केड IPO की लिस्टिंग तो एज एक्सपेक्टेड देखने को मिली, जितना रेंज हमने सोचा था उस हिसाब से देखने को मिली, बट जो नॉर्दर्न आर्क का IPO है या वेस्टर्न कैरियर्स का IPO है, उन दोनों की उम्मीद से कम थी। वेस्टर्न कैरियर्स की तो नेगेटिव लिस्टिंग देखने को मिली। तो इसके पीछे का रीजन क्या हो सकता है? तो देखा जाए तो मार्केट का ओवरऑल अगर सेंटीमेंट देखें तो काफ़ी ज़्यादा वीक नजर आ रहा है। ग्लोबली भी देखें या इंडियन मार्केट के अंदर देखें तो आज दबाव देखने को मिला मार्केट के अंदर। Sensex Nifty all time high बनाने के बाद आज प्रॉफिट बुकिंग भी हमें देखने को मिली, तो थोड़ा बहुत उसका भी असर हमें देखने को मिला। और दूसरी चीज़ ये कि यूएस फेड का जो रिजल्ट आया था उस दिन मार्केट जो डाउन हुआ था उसके बाद तो काफ़ी ज़्यादा असर देखने को मिला है इन तीनों IPOs की GMP वगैरह सब पर। और एक और कारण मुझे ये लग रहा है कि अभी लगातार जो IPOs आ रहे हैं, लगातार IPOs आने के कारण क्या है कि डिमांड इधर उधर डिस्ट्रीब्यूट बहुत ज़्यादा हो रही है, तो इस कारण भी ये असर हो सकता है जो ये लिस्टिंग हमें उम्मीद से कम देखने को मिली। तो सबसे बड़ी आर्केड IPO की लिस्टिंग हुई, 36% जैसा प्रॉफिट हमें खुलते ही देखने को मिला, लगभग 5200 के आसपास हमें प्रॉफिट देखने को मिला। फिर ये हाईएस्ट 190 रुपीज़ तक गया था, जो हमने एक गैस लगाया था उसके पास गया था 190 रुपीज़ के आसपास, और 6800 रुपीज़ जैसा हमें फ़ायदा देखने को मिला हाईएस्ट आज की तारीख में। आप लोगों ने क्या किया, इसको होल्ड करके बैठे हैं, सेल कर दिया है। आगे और भी जानकारी देता हूं। और नॉर्दर्न आर्क का IPO, इसमें जो उम्मीद थी कि भाई 50 से 60% जैसा हमें लिस्टिंग गेन्स मिलना चाहिए, बट उससे कम देखने को मिला। ओवरऑल अभी मार्केट का सेंटीमेंट अभी वीक है, इस कारण ऐसा हमें देखने को मिला और लगभग हमें खुलते ही 30% के आसपास प्रॉफिट देखने को मिला था। हाईएस्ट 5000 का प्रॉफिट देखने को मिला 350 के आसपास, फिर उसके बाद थोड़ा सा नीचे आ गया। और वेस्टर्न कैरियर्स के अंदर नेगेटिव लिस्टिंग देखने को मिली, सिर्फ 3% जैसा हाईएस्ट प्रॉफिट देखने को मिला। तो अब आगे क्या करना चाहिए? तो अब देखिए ओवरऑल अगर देखें तीनों IPOs ही बैलेंस नजर आ रहा है, ऐसा कोई विशेष नेगेटिव नहीं है तीनों IPOs के अंदर ही। बट अगर देखें तो आर्केड और नॉर्दर्न आर्क IPO, आर्केड डेवलपर्स और नॉर्दर्न आर्क IPO, इन दोनों की डिमांड थोड़ी सी अच्छी है। मतलब एंकर लिस्ट आने के बाद या सब्सक्रिप्शन के बाद इन दोनों IPOs की डिमांड अच्छी नजर आ रही है और वैसे हमें लिस्टिंग भी देखने को मिली। तब देखिए आर्केड डेवलपर्स अगर इसका सेक्टर देखें तो काफी अच्छा है। इस सेक्टर्स के अगर अदर शेयर्स देखें तो उन्होंने अच्छा रिटर्न बना के दिया है। और उसके कंपैरिजन में अगर इस IPO को देखें तो वैल्यूएशंस रीजनेबल है, फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग कंपनी नजर आ रही है। हाँ, इसके अंदर ये चीज़ है कि भाई थोड़ा बहुत अगर आप प्रॉफिट बुक करते हैं तो ये थोड़ी समझदारी वाली बात है, बाकी डिसीजन आपको अपनी रिस्क अपना एनालिसिस लगा के बनाना है। नॉर्दर्न आर्क का IPO, इसके अंदर ये चीज़ है कि इसका एनपीए सबसे लोएस्ट है, मतलब अपने जो इंडस्ट्री के जो शेयर्स हैं उनसे सबसे लोएस्ट है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है, इसके लिए पॉजिटिव पॉइंट है।
बाकी भी ओवरऑल ये स्ट्रॉन्ग कंपनी नजर आ रही है और लिस्टिंग आज जैसी उम्मीद थी वैसी तो नहीं देखने को मिली, बट उम्मीद है कि थोड़ी तेजी आनी चाहिए। और हाँ, अगर आपने साढ़े तीन सौ के आसपास प्रॉफिट बुक किया है तो मुझे लगता है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर वेस्टर्न कैरियर्स का IPO, इसका सेक्टर अच्छा है। देखिए एंकर लिस्ट भी अच्छी आई, सेक्टर अच्छा है, एंकर लिस्ट भी अच्छी आई, वैल्यूएशंस वगैरह रीजनेबल है, फाइनेंशियली अच्छी है। बट जब एंकर लिस्ट आई उसके बाद से क्या है कि उसके बाद कोई डिमांड देखने को नहीं मिली, क्योंकि देखिए सब्सक्रिप्शन बहुत कम मिला, क्यूआईबीज की तरफ से भी सब्सक्रिप्शन बहुत कम देखने को मिला, फिर जीएमपी भी डाउन हो गई और आज लिस्टिंग भी हमें कोई खास देखने को नहीं मिली। तो ओवरऑल जो सेंटीमेंट है वेस्टर्न कैरियर्स को लेकर इतना ज़्यादा अच्छा नहीं रहा। सिर्फ एक एंकर लिस्ट अच्छी आई, उसके बाद कोई भी हमें खास तेजी या खास डिमांड होते हुए देखने को नहीं मिली है। और आपने लिस्टिंग वाले दिन भी देख लिया कि इसके अंदर हमें थोड़ी कमजोरी देखने को मिली। तो आप लोगों ने क्या किया, इसको होल्ड करके बैठे हैं या सेल कर दिया है, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर दोस्तों मनबा फाइनेंस का IPO, IPO में कल की तारीख में आखिरी दिन है, तो फाइनल डिसीजन क्या है? तो देखिए अगर सब्सक्रिप्शन देखें तो 73 टाइम्स तिहत्तर गुना के आसपास सब्सक्रिप्शन मिला है, सतहत्तर सौ करोड़ रुपए के आसपास लगे हैं इस IPO पर। तो ओवरऑल बढ़िया सब्सक्रिप्शन है। कल की तारीख में क्यूआईबीज की तरफ से भी अच्छे सब्सक्रिप्शन की उम्मीद है। तो ऐसा लग रहा है जिस हिसाब से सब्सक्रिप्शन मिला है तो उस हिसाब से लग रहा है कि भाई हंड्रेड टाइम्स ये क्रॉस कर जाएगा। और अभी सेबी ने, मतलब एक जानकारी के लिए बता रहा हूँ, सेबी ने डेटा भी जारी किया था कि जो I P Os hundred times से ज़्यादा सब्सक्राइब होते हैं, मतलब सेबी ने एक डेटा जारी किया था, उनमें अच्छा लिस्टिंग गेंस मिलता है और टेन टू हंड्रेड टाइम्स जो सब्सक्राइब होते हैं उनमें भी अच्छा लिस्टिंग गेंस देखने को मिलता है। बट इस डेटा के भरोसे नहीं रहना है कि जरूरी नहीं कि हर IPO की लिस्टिंग सेम वैसी देखने को मिले, वो इन जनरल बात उन्होंने बताई थी। क्यूआईबी पोर्शन चार पॉइंट पंद्रह गुना, एनआईए पोर्शन एक सौ बहत्तर गुना के आसपास, रिटेल पोर्शन 70 टाइम्स के आसपास सब्सक्राइब हुआ है। मतलब ओवरऑल सब्सक्रिप्शन वगैरह बढ़िया है क्योंकि छोटा इश्यू साइज है। और इसकी जीएमपी अभी डाउन देखने को मिली, जो तीनों IPOs की लिस्टिंग हमें खास नहीं देखने को मिली। इस कारण क्या है कि IPO सेंटीमेंट थोड़ा सा नेगेटिव हुआ है और इसकी भी जीएमपी थोड़ी सी डाउन होते हुए देखने को मिली, जो कि कल 50-55% के आसपास चल रही थी, आज की तारीख में थर्टी टू थर्टी थ्री परसेंट के आसपास इसकी जीएमपी बता रही है। लगभग चालीस रुपये पर शेयर, एक सौ पच्चीस शेयर्स का लॉट है, पाँच हज़ार रुपये जैसा अंदाजन फायदा देखने को मिल रहा है, लगभग थर्टी थ्री परसेंट के आसपास। अब इस पर हमारा फाइनल डिसीजन क्या है? तो देखिए सबसे पहले लिस्टिंग गेंस के हिसाब से अगर पैरामीटर्स देखें तो जीएमपी तो काफ़ी अच्छी चल रही है, बट जीएमपी के पूरे भरोसे नहीं रहना, अभी जीएमपी डाउन भी हुई है। दूसरी चीज़ है एंकर लिस्ट, एंकर लिस्ट ठीक ठाक आई है, आप इतनी अच्छी भी नहीं कह सकते, ठीक है। फिर सब्सक्रिप्शन, सब्सक्रिप्शन बहुत ही अच्छा मिल रहा है, ये बात तो है। सब्सक्रिप्शन के भरोसे सारी चीज़ें, दूसरी है जीएमपी के भरोसे। और चौथी चीज़ आती है वैल्यूएशन, वैल्यूएशन थोड़ी सी महंगी नज़र आ रही है, मतलब इतनी ज़्यादा सस्ती नहीं है, तो थोड़ा रिस्क तो है, बट हाँ ओवरऑल अगर लग रहा है कि भाई आप रिस्क ले सकते हैं तो भाई लिस्टिंग गेंस के हिसाब से ठीक है। बाकी डिसीजन आपको अपनी रिस्क अपना एनालिसिस लगा के बनाना है। फिर लॉन्ग टर्म के हिसाब से पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स देखते हैं। पॉजिटिव्स ये है कि इसके प्रॉफिट मार्जिन्स वगैरह अच्छे हैं, हर साल प्रॉफिट बढ़ रहा है, प्रॉफिट मार्जिन्स अच्छे हैं इसके, और पूरा का पूरा IPO फ्रेश इश्यू है, ये काफ़ी अच्छी बात है। कंपनी अपनी ग्रोथ के लिए पैसा काम में ले रही है। बाकी इसकी ROE, return on net worth अच्छी है, पंद्रह परसेंट से ऊपर है। नेगेटिव्स क्या है? नेगेटिव्स में एक चीज़ ये है कि वैल्यूएशंस रीजनेबल नहीं है, मतलब थोड़ी और सस्ती करते तो बढ़िया रहता, तो वो नहीं है। दूसरा सेक्टर इसका थोड़ा कॉम्पिटिटिव है, और तीसरी चीज़ है इसकी एंकर लिस्ट ठीक ठाक आई है। तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से कुछ इसके जो फैक्टर्स हैं वो रिस्की नजर आ रहे हैं। बाकी लिस्टिंग गेंस मिलने की ठीक ठाक संभावनाएं नजर आ रही है। पर्सनली मैं भी अप्लाई करने का सोच रहा हूं भाई रिटेल कैटेगरी के अंदर लिस्टिंग गेंस के हिसाब से। आप लोग क्या करेंगे, क्या इस IPO में अप्लाई करेंगे नहीं करेंगे, मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। फिर दोस्तों KRN IPO की एंकर लिस्ट आ गई है, कल की तारीख में ये ओपन होने वाला है। और दोस्तों टेलीग्राम व्हाट्सएप चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए ताकि छोटा मोटा अपडेट और जानकारी वहां पर मिलती रहे। और फ्री में डीमेट अकाउंट वगैरह खुलवाना है तो उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको मिल जाएगी। और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करना मत भूलिएगा, वहां पर हमारी रील्स वगैरह मिलती रहती है। तो KRN IPO की एंकर लिस्ट आ गई है, 100 करोड़ रुपए एंकर लिस्ट के द्वारा जुटाए गए हैं। कल की तारीख में ये ओपन होने वाला है। तो सेक्टर काफ़ी अच्छा नजर आ रहा है, जीएमपी भी उस हिसाब से चल रही है। बट जो एंकर लिस्ट आई है, एंकर लिस्ट में इतने बड़े नाम नहीं है, जैसी उम्मीद थी वैसी एंकर लिस्ट नहीं आई है। मैंने सोचा था कि एंकर लिस्ट काफ़ी अच्छी हो सकती है, बट वैसी एंकर लिस्ट नहीं देखने को मिली। और बात करें 100 करोड़ रुपए जो जुटाए गए हैं एंकर इन्वेस्टर्स के द्वारा, उसके अंदर म्यूचुअल फंड हाउसेस शामिल है, कोटक म्यूचुअल फंड है, बंधन है, व्हाइट ऑक म्यूचुअल फंड शामिल है। बाकी उसके अलावा छोटे बड़े नाम है। एफ I I के अंदर कोई भी बड़ा नाम नहीं है, तो आप इसको ठीक ठाक एंकर लिस्ट कह सकते हैं, not bad. मतलब दो तीन म्यूचुअल फंड है, ये ठीक है, इसको सहारा दे देंगे। तो 10 में से पर्सनली मेरे हिसाब से साढ़े तीन चार जैसी रेटिंग दे सकते हैं। मुझे उम्मीद थी कि इस बढ़िया एंकर लिस्ट आएगी, इस IPO की अच्छी एंकर लिस्ट आ सकती है, क्योंकि इस अगर इसका सेक्टर देखें तो अपने सेक्टर में पहली कंपनी ये लिस्ट होने जा रही है और सेक्टर के अंदर लीडिंग है, फाइनेंशियल्स वगैरह भी अच्छे हैं, तो उस हिसाब से लगा था कि भी इसकी एंकर लिस्ट अच्छी आ सकती है। अब देखते हैं सब्सक्रिप्शन वगैरह कैसा मिलता है। बाकी यहाँ की कंपनी बुरी नहीं है, कंपनी अच्छी नजर आ रही है। और जीएमपी देखें तो जीएमपी 90% के आसपास अभी चल रही है, दो सौ रुपये पर शेयर, पैंसठ शेयर्स का लॉट है, तेरह हज़ार रुपये जैसा अंदाजन फायदा देखने को मिल रहा है। और जीएमपी के पूरे भरोसे मत रहिएगा, एक सिर्फ एक अंदाजा है। Overall KRN heat exchanger company अच्छी है। फिर दोस्तों 26 सितंबर को एक और नए IPO की अनाउंसमेंट होगी है, डिफ्यूजन इंजीनियर्स, जो कि 26 सितंबर से लेकर 30 सितंबर के बीच में ये IPO ओपन रहेगा। ये कंपनी इंजीनियरिंग और मशीनरी से रिलेटेड काम करती है। ज़्यादा डिटेल्स मैं रिव्यू वाले वीडियो के अंदर आपको समझाऊंगा। प्राइस बैंड एक सौ उनसाठ रुपए से लेकर एक सौ अड़सठ रुपए के बीच में रखा गया है। अब ये महंगा है या सस्ता है वो रिव्यू वाले वीडियो के अंदर क्लियर हो जाएगा। इसका लॉट साइज है 88 शेयर्स का और इसका इश्यू साइज है एक सौ अट्ठावन करोड़ रुपए का। पूरा का पूरा फ्रेश इश्यू है, छोटा इश्यू साइज है, हो सकता है टी टू टी सेगमेंट के अंदर हमें लिस्ट होते हुए देखने को मिले। जीएमपी लगभग इसकी पैंतीस परसेंट के आसपास चल रही है, साठ रुपए पर शेयर, 88 शेयर्स का लॉट है, लगभग पाँच हजार दो सौ अस्सी रुपए जैसा अंदाजन हमें फायदा देखने को मिल रहा है। अभी तो देखिए डिमांड वगैरह ठीक बता रही है, बट अभी रिसेंटली आप देखें तो IPO की लिस्टिंग हुई है वो जीएमपी के अकॉर्डिंग नहीं हुई है, तो इसीलिए पूरे इसके भरोसे ना रहें आप। फिर दोस्तों दो और नए IPOs को सेबी से जो मंजूरी मिली है उसके अंदर वारी एनर्जीज का IPO, वारी एनर्जीज जो क्या है सोलर पैनल मैन्युफैक्चर करती है, तो इस IPO की काफ़ी अच्छी डिमांड रह सकती है। इसको सेबी से मंजूरी मिली है, करीबन करीबन तीन हज़ार करोड़ रुपए का इश्यू साइज का ये IPO लेके आ सकती है। अब देखते हैं डेट्स वगैरह कब अनाउंस होती है। सेबी की तरफ से तो अब मंजूरी मिल गई है, उम्मीद है कि जल्दी ही इसकी डेट्स वगैरह हमें अनाउंसमेंट होते हुए देखने को मिल सकती है। और पिछला एक सोलर पैनल मैन्युफैक्चर करने वाला IPO आया था प्रीमियर एनर्जीज का IPO, तो ये भी सोलर पैनल ही मैन्युफैक्चर करती है, उसकी भी काफ़ी अच्छी लिस्टिंग देखने को मिली और इससे भी यही उम्मीद लगाई जा रही है। फिर दोस्तों मोबी क्विक का IPO, मोबी क्विक पहले रिचार्ज वगैरह में ज़्यादा इसका नाम चलता था, रिचार्ज वगैरह करते थे। तो इस IPO को भी मंजूरी मिल गई। काफ़ी टाइम से इसका IPO पेंडिंग था, मतलब मैं देख रहा हूँ पिछले दो तीन साल से मोबीक्विक का IPO आएगा, मोबीक्विक का IPO आएगा, पर अभी तक नहीं आया। पर इस बार मंजूरी मिल गई, अब इसकी भी डेट्स वगैरह जल्दी अनाउंसमेंट होते हुए देखने को मिलेगी। तो ये थे सारे आज के अपडेट्स। उम्मीद करता हूँ हमारा वीडियो, हमारी जानकारी आपको काफ़ी पसंद आएगी। तो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करें। टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फ्री में डीमेट अकाउंट सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो के अंदर।